wazirx hack पे कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स आ रहे हैं, मुझे आप तक वही पहुंचाना है आज इस वीडियो में। सो, एक तो बड़ा अपडेट ये है कि जो यूजर्स से फीडबैक इन्होंने कलेक्ट किया था उस पर Exchange ने एक स्टेटमेंट दिया है कि wazirx hack के बाद जो Trading ओपन रही थी, जिन यूजर्स ने ट्रेड किया था उसको वो Restore करेंगे, उसको वो अनडन करेंगे एंड आपका जो अकाउंट 18 जुलाई को था, जो बैलेंस 18 जुलाई को था, उसको Restore किया जाएगा। एक ये अपडेट है, इस पर आगे बात करेंगे। दूसरा, wazirx के अगेंस्ट एक पिटिशन फाइल हो गई है national company law tribunal NCLT में। ये पिटिशन फाइल हुई है कि भाई इस केस में, इस केस को इन्वेस्टिगेट किया जाए, wazirx पे यूजर्स के फंड्स हैं, पैसे हैं, वहां से हैक हुआ है एंड यूजर्स के पैसे Exchange अभी तक वापस नहीं दे रहा है। इसमें मिसमैनेजमेंट, माल प्रैक्टिसेस और फ्रॉडलेंट एक्टिविटीज वाले सेक्शन में ये जो पिटिशन है वो फाइल हुई है। सबसे पहले अपडेट नंबर वन को डिस्कस कर लेते हैं। सो wazirx ने यूजर्स से फीडबैक लेने के लिए ना पोल रिलीज किया था, वो पोल खत्म हो गया, उससे कुछ हासिल हुआ नहीं। वैसे इनको बेवकूफ़ वाला पोल था, उसको हम कई बार डिस्कस कर चुके। एंड उसके बाद इन्होंने फीडबैक फॉर्म्स निकाले थे इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स के लिए, उनसे फीडबैक लिया था। उस फीडबैक के बाद wazirx ने अब ये कहा है कि उसके प्लेटफॉर्म पे जो 18 तारीख के बाद Trading हुई, हैक के बाद Trading इन्होंने ओपन रखी, आप जानते हो, सो उस पीरियड में यानी कि 18 से 21 तारीख तक जो Trading चली, उस पीरियड में जितनी भी Trading हुई उसको वो कंसिडर नहीं करेंगे। यानी आपका जो यूजर्स का बैलेंस है उसको Restore किया जाएगा, उन ट्रांजैक्शंस को रिवर्स किया जाएगा। फॉर एग्जांपल 18 को हैक हुआ था, खबर बाहर आई तो सेल ऑफ शुरू हुआ, मैसिव सेल ऑफ था, 20 से 30-30% तक प्राइसेस जो वो कम हो गए, crypto के लोगों ने बेचे crypto. सो ऐसे में जो ट्रेड्स भी 18 जुलाई 2024 को 1 बजे के बाद थे, दिन में 1 बजे के बाद, उनको रिवर्स किया जाएगा। अगर आपने 18 जुलाई को 2 बजे बिटकॉइन खरीदा फॉर एग्जांपल, या कोई और कॉइन खरीदा, तो उसका पैसा आपके अकाउंट में वापस आ जाएगा, मतलब आपके wazirx अकाउंट में वापस आ जाएगा और वो कॉइन आपसे ले लिया जाएगा। हैक होने के बाद 3 दिन तक Trading ओपन इन्होंने रखी थी, सो इन तीनों दिन के ट्रांजैक्शन रिवर्स हो जाएंगे। ऐसे ही बड़ा इशू क्रिएट हुआ था, इस पर ऐसे एलिगेशंस भी लग रहे थे कि भाई जो ये लोग Trading ओपन रखी हुई है इन लोगों ने, वो इसलिए रखी हुई है ताकि Exchange इंसाइडर्स अपना पैसा आईएनआर में कन्वर्ट कर लें। सो ये बहुत बड़ा इशू बना था एंड अब wazirx को लगा कि भाई ऐसे काम नहीं चल सकता, they can't go on with this, इन सब ट्रांजैक्शंस को रिवर्स करना पड़ेगा। wazirx यूजर्स का Portfolio उस स्टेट में Restore हो जाएगा जिसमें वो 18 जुलाई को 1 बजे के अराउंड था। इसमें एक सवाल और आता है कि भाई जो प्लेटफॉर्म फीस है और जो दूसरे चार्जेस लगते हैं उनका क्या होगा, तो वो भी यूजर्स को दिए जाएंगे, उसको भी रिफंड किया जाएगा, वो भी आपको वापस मिल जाएगा। ऑल्सो ये तो हुई बात उस फंड की जो आपने आपके पास वॉलेट में था, बट अगर किसी ने 18 जुलाई के बाद फंड्स डिपॉजिट किए उसका क्या? तो इस पर wazirx का कहना है कि भाई Exchange के पास इसका डेटा ऑलरेडी अवेलेबल है, अगले कुछ दिनों में वो इस पर भी यूजर्स को अपडेट देंगे कि उन फंड्स के साथ जो आपने डिपॉजिट किए हैं उनका क्या होगा। ये प्रोसेस कब से शुरू होगा? सो ये अगले कुछ दिनों में बता रहे हैं कि भाई ये अगले कुछ दिनों में स्टार्ट हो जाएगा। Exchange कहता है it will start over the next few days. So मान के चलो अगले 3 से 4 दिन या 4 से 5 दिन में प्रोसेस जो वो पूरा हो जाएगा। इसके लिए आपको Exchange की तरफ से एक मेल आएगा, मेल के अंदर मतलब जिसमें 18 जुलाई से 1 बजे के बाद वाले आपके सारे ट्रेड्स जो हैं, ट्रांजेक्शन जो वो मेंशन होंगे एंड फिर उनको Restore किया जाएगा। ऑल्सो जब आप crypto खरीदते हो तो भाई उस पर तो टीडीएस भी लगता है। इस पर wazirx का कहना है कि भाई जिन ट्रांजैक्शन पर जो टीडीएस लगा होगा आपका वो भी यूजर्स को वापस दिया जाएगा, मतलब वहाँ पे भी वो रिफंड करेंगे, वापस करेंगे। वैसे जब इन्होंने पोल रिलीज किया था ना, तब Exchange ने कहा था कि भाई जिसने जिसके आईएनआर Exchange पर होंगे उसको वो एज is वापस मिल जाएंगे। तो जिन लोगों ने Hack के बाद अपने crypto सेल किए, आईएनआर में कन्वर्ट कर लिया, तो उनको लगा कि भाई अब उनका जो पैसा है वो उनको वापस मिल जाएगा, वहाँ वो बच गए। लेकिन उनकी टेंशन अब बढ़ जाएगी because wazirx का कहना है कि भाई सारे ट्रेड्स, सारे ट्रांजैक्शंस पर ये एप्लीकेबल होगा, चाहे किसी ने crypto से आईएनआर खरीदे, चाहे आईएनआर को मतलब चाहे crypto बेच के आईएनआर में उसको कन्वर्ट कर लिया, ये सब ट्रांजैक्शंस को अंडन किया जाएगा, सब रिस्टोर होंगे जैसे 18 जुलाई को एक बजे थे। सो wazirx ये स्टेप्स ले रहा है, बट इसमें भी ना एक दिक्कत है यहाँ पे कि जब Hack हुआ था ना तब टोकन्स का प्राइस कुछ और था। अब पिछले कुछ दिनों में ना मार्केट में बड़ा सेल ऑफ आया, मार्केट गिरी है, तो अब crypto एसेट्स जो रिस्टोर होंगे उनकी वैल्यू यार काफ़ी कम हो जाएगी, 10 से 15 परसेंट बीस परसेंट तक डाउन हो जाएगी मार्केट में Exchange बंद होने के बाद। मतलब ये तो दिक्कत आई है कि अगर मार्केट डाउन जा रही है तो आप कुछ कर नहीं सकते, आपके फंड्स की वैल्यू डाउन हो जाएगी, Trading ही बंद है, सो यहाँ भी यूजर्स को लॉस होगा। बट ये ये एक डिसीजन मैं कहूँगा कि भाई इन्होंने ठीक लिया है, Trading ओपन करके रखी हुई थी, फंड्स थे नहीं इनके पास एंड फिर भी Trading चला रखी थी, वो नलीफाई की इन्होंने। बट स्टिल Exchange कब ओपन करेंगे इस पर इनकी कोई क्लैरिफिकेशन अभी wazirx ने दी है। कैसे यूजर्स के Funds इनको वापस करना है इस पर भी दिया साइलेंट। आईएनआर तो यार इनको दे देने चाहिए थे, बट उस पर भी कोई डिसीजन Exchange अभी तक नहीं ले पाया। बाइनेंस से हेल्प की उम्मीद कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं कि बाइनेंस किसी तरह से इनकी हेल्प करेगा, बट बाइनेंस को भी DGGI directorate general of GST intelligence ने बाइनेंस को 722 करोड़ रुपए का नोटिस भेज दिया कि भाई आप 722 करोड़ रुपए का जीएसटी पहले जमा करो जो इंडिया में आपने बिजनेस किया था उस पर। Now let's see कि बाइनेंस कैसे इसको रिस्पॉन्ड करता है, मतलब ये भी एक नया इशू बन सकता है। अब दूसरा अपडेट ये है कि national company law tribunal NCLT में wazirx के अगेंस्ट एक पिटिशन फाइल हो गई है। कंपनीज एक्ट के अंदर जो प्रोसीडिंग्स होती हैं वो एनसीएलटी में आती हैं। एनसीएलटी में फाइल की गई इस पिटिशन में ना wazirx और उसके पार्टनर लिमिनल जो है उसका भी नाम है, फाउंडर्स को फाउंडर्स का भी नाम है, दूसरे नाम भी है। अभी तक तो ट्विटर पर ही मतलब wazirx यूजर जो है wazirx को बोल रहे थे यूजर्स के भाई इसको सॉल्व करो, लोगों के Funds वापस दो, बट अब पिटिशन जा चुकी है इनके against and WazirX and Liminal दोनों ने इस पर कहा है कि भाई फ्रॉड के एलिगेशन जो पिटिशन में लगे हैं वो गलत है, ऐसा हमने नहीं किया है, वो लीगली आगे इसका जवाब देंगे पिटिशन का। वैसे 5 अगस्त को पिटिशन फाइल हुई थी, 5 अगस्त को wazirx ने एफआईआर भी फाइल की थी। अब ये क्या कोई कोइंसिडेंस है या फिर इस पिटिशन के बाद इनका दिमाग खटका और इनको लगा कि भाई कुछ करना चाहिए, एटलीस्ट एफआईआर फाइल कर दे वरना पंगा हो जाएगा, ये तो पता चलेगा आगे। ऑल्सो इस पिटिशन के बाद ही इनका स्टेटमेंट भी आया कि भाई Hack के बाद की जो ट्रांजेक्शन है हम उनको रिवर्स करेंगे। सो जो भी काम wazirx ने अभी किया है ना, मतलब जो करने वाला काम है वो पिटिशन के बाद किया इन लोगों ने, एल्सो ट्विटर पर ज्ञान ही दे रहे थे और कुछ नहीं कर रहे थे। ये दो अपडेट थे, इंपॉर्टेंट अपडेट जो मुझे शेयर करने थे आपसे इस वीडियो में। wazirx hack पे रेगुलर हम लोग अपडेट्स आपके लेके आ रहे हैं, आगे भी लेके आता रहूंगा मैं। इस वीडियो को इतना ही रखते हैं, आप अपने क्वेश्चन जो कमेंट सेक्शन में लिख देना, जो भी रेलेवेंट लगेंगे वो मैं अगले वीडियो में लूंगा। मैं मिलता हूं आपसे अपनी अगले वीडियो में। Take care, keep watching switch.